रुप में इस्तमाल कर रहे हैं, उन्हें ये समझना होगा कि आतंकवाद उनके लिए भी उतना ही बड़ा खत्रा है। हमें इस बात के लिए भी सतर्क रहना होगा कि वहां की नाजुक स्थिंतियों का कोई देश अपने स्वार्थ के लिए एक टूल की तरह इस्तेमाल करने की कोशिश न करें। इस समय अफगानिस्थान की जनता को, वहां की महलाओं और बच्चों को, वहां की माइनोरिटीज को मदद की जरुरत है। और इसमें हमें अपना दाइत्व निभाना ही होगा। अध्यक्ष महोदय हमारे समंदर भी हमारी साजी विरासत है। इसलिए हमें ये ध्यान रखना होगा कि ओशन डिसोर्सिस को हम यूज करें। हमें एब्यूज नहीं हमारे समंदर अंतर राष्टिय व्यापार की लाइफ लाइफ लाइन भी है। इन्हें हमें एक्स्पांशन और एक्स्लूजन की दोड़ से बचा कर रखना होगा। रूल बेज वर्ड ओर्डर को ससक्त करने के लिए अंतर राष्टिय समुदाय को एक सूर में आवाज उठानी ही होगी। सुरक्षा परिशद में भारत की प्रसिडेंसी के दोरान बनी विश्टूर्थ सहमती विश्व को मेरिटाइम सिकुरिटी के विशे में आगे बढ़ने का मार्क दिखाती है। अध्यक्ष महोदाय भारत के महान कुट नितिग्य आचारिय चानक्य ने सदियों पहले कहा था कालाती क्रमात काल एव फलम पिवती जब सही समय पर सही कारिय नहीं किया जाता तो समय ही उस कारिय की सभलता को समाप्त कर देता है। समयुक्त राश को खुद को प्रासंगिक बनाए रखना है तो उसे अपनी इफेक्टिवनेश को सुधारना होगा। रिलाइबिलिटी को बढ़ाना होगा। ने इन सवालों को और गहरा कर दिया है। कोविर के ओरिजिन के संदर्व में और इज अप डूइंग बिजनेस रैंकिंग को लेकर वैश्विक गवरनेंस से जुड़ी संस्ताओं ने दसकों के परिशम से बनी अपनी विश्वस जयता को नुक्षान पहुचाया है। यह आवशक है कि हम वी एन को ग्लोबल आडर, ग्लोबल लॉंस और ग्लोबल वैल्यूज के समरक्षन के लिए निरंतर सुद्रट करें। मैंनोब पहुचाया है प्लोबल लॉंस और ग्लोबल लॉंस और ग्लोबल लॉंस यह आवशक है।